हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का। फ्रेंड्स, आज हम IAS topper Kanishk Kataria की कॉपी देखेंगे और आपको देख के ये पता लगेगा कि आप कैसे इन सबसे अलग बन सकते हो। अगर इन्होंने आंसर लिखा तो किस फॉर्मेट में लिखा, इन किन बातों का ध्यान लिखा रखा इन्होंने, ये सारे पॉइंट्स हम एक एक करके देखेंगे। जिन्होंने Vision IAS में अपना टेस्ट दिया था जयपुर सेंटर पे, ठीक है, ये डेट थी बाईस आठ दो हज़ार अठारह का। तो इनके हम कॉपी देखेंगे क्योंकि मैंने विजन के IAS के ही वेबसाइट से निकाली है। तो आपको ये समझ में आएगा कि देखो इन्होंने कैसे कॉपी में आंसर अपना लिखा था, ठीक है। देखो लिखा तो इन्हें इन्होंने ENGLIsh में है, बट मैं आपको एक्सप्लेन करते चलूँगा हिंदी में और दिखाऊंगा कि उन्होंने देखो कैसे लिखा है, कोई आंसर को कैसे आप फॉर्मेट कर सकते हो अगर आप हिंदी में भी लिखते हो तब भी, और जो लोग ENGLIsh के स्टूडेंट्स हैं ENGLIsh में भी आप देख सकते हो कि इसको कैसे लिखा जाता है, ठीक है ना। तो इन बातों का हम ध्यान रखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि उन्होंने अपनी आंसर कॉपी कैसे लिखी है। देखिए दोस्तों, इनकी ये कॉपी है, ठीक है। तो एक एक करके मैं स्क्रॉल करते हुए चल दिखाते चलूँगा, ठीक है ना। तो ये टोटल देखो, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको नॉर्मली बता देता हूँ, लगभग बीस क्वेश्चन आते हैं UPSC में, ठीक है। अगर जी एक जीएस का पेपर ले लो, कोई भी पेपर ले लीजिए, पेपर का पैटर्न जस्ट आपको पता होना चाहिए। ट्वेंटी क्वेश्चन के आसपास आते हैं, आपको तीन घंटे का इसमें समय दिया जाता है। तीन घंटे में आपको बीस क्वेश्चन लिखने होते हैं, अप्रॉक्सीमेटली आठ से नौ मिनट मिलता है आपको, बट ये मान के चलिए लगभग आपको एक क्वेश्चन के लिए आठ मिनट मिलता है, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये पेज एक प्लेन सा है जिस पर रिमार्क वगैरह दिया जाता है। तो आपके लिए सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन उनसे क्या पूछा गया था। तो अगर क्वेश्चन की बात करें तो इन्होंने ENGLIsh में पढ़ लेता हूँ, उसके बाद हिंदी में भी पढ़ूंगा। What is the role of opposition play in the democracy like India? In this context discuss whether our parliament can benefit from the shadow cabinet. ठीक है, अब हिंदी में अगर बात करें तो इसका मतलब ये हो जाता है कि भारत जैसे लोकतंत्र में विपक्ष की क्या भूमिका, विपक्ष क्या भूमिका निभाता है, इस संदर्भ में चर्चा कीजिए कि क्या हमारी संसद छाया मंत्रिमंडल से लाभान्वित हो सकती है। अब देखो वो बच्चा ही इसका आंसर दे पाएगा जिसको ये पता हो कि शैडो कैबिनेट क्या होती है। अगर आपको शैडो कैबिनेट नहीं पता है तो आप आधा अधूरा लिख पाओगे। हाँ, एक चीज़ है, देखो अगर आपको ये पता नहीं कि शैडो कैबिनेट क्या होता है तभी आप इसके आधे उत्तर तो लिख सकते हो। जैसे भारत जैसे लोकतंत्र में विपक्ष की क्या भूमिका है, आप ये चीज़ तो लिख ही सकते हो, राइट। आपको ये नहीं पता कि शैडो कैबिनेट क्या होती है तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ तक ही उत्तर लिखिए और कोशिश करिए बस यहाँ से शैडो कैबिनेट से कैसे लाभान्वित हो सकते हो, तो बस इतना आप लिख के आ सकते हैं कि हाँ अगर आपको नहीं पता है तब की बात कर रहा हूँ मैं, अगर पता है तो वो पूरा उत्तर लिखना है। बट इसमें आप ये लिख सकते हो कि शैडो कैबिनेट से हमारे जो सरकार होती है उसकी कमियां दिख जाती हैं और इससे हमें लाभान्वित होते हैं। बस इतना अगर लिख के आ जाओ आप तो आपको इसमें बेनिफिट मिल जाएगा। अदरवाइज अगर आपको पता है तो आप पूरा लिखोगे। तो इसमें देखो एक टर्म्स अगर आपको नहीं पता रहेगा तो आप इसका उत्तर पूरे अच्छे से नहीं लिख पाओगे। इसको हम शैडो शैडो कैबिनेट बोलते हैं या छाया मंत्रिमंडल के नाम से जानते हैं। तो देखते हैं इन्होंने उत्तर क्या लिखा, आंसर क्या लिखा, ये हम एक एक करके देखते हैं। देखो इन्होंने सबसे पहले ये लिखा, role of opposition is very critical to the functioning of the democracy. लोकतंत्र के चलाने के लिए जो हमारा अपोजिशन होता है ये बहुत ही क्रिटिकली रोल निभाता है। कैसे? देखो अगर गवर्नमेंट हमारी कोई भी एक तरह से बिल लाती है, ठीक है, कोई कानून लाती है, तो उसके एवज में हमारे विपक्ष में कौन होता है, अपोजिशन, जो विपक्ष की पार्टी कहते हैं, ठीक है। तो वो क्या करता है, अपोजिशन करता है, कहता है ये कमियां आपके अंदर है, इस बिल में ये कमियां, इस बिल में ये कमियां हैं। अब होता है कि जब हम रिपोर्ट खुद की लाते हैं तो हमें सब कुछ अच्छा अच्छा दिखता है, सारी चीज़ें पॉजिटिव दिखती है। लेकिन अगर ये negative negative in the sense विपक्ष में जो लोग हैं, अगर वो हमें बताते हैं कि आपके अंदर ये ये कमियां हैं, ये बिल में ये कमियां हैं, ये बिल में ये कमियां हैं, तो हमें पता चलता है कि अच्छा इसमें हम ये चीज़ें भी सुधार कर सकते हैं। तो हमें ये पता चल जाता है कि हमें ये पॉइंट सुधार करने की ज़रूरत है और अगर हम ये पॉइंट सुधार करते हैं तो हमारा बिल और अच्छा हो जाएगा। तो ये एक तरह से कह लो कि ऐसा भी ना हो कि डेमोक्रेसी का हनन हो जाए, हमारे लोकतंत्र का हनन हो जाए। तो ये लोग इसीलिए बैठे होते हैं विपक्ष में। विपक्ष का होना उतना ही इंपॉर्टेंट है कि एक तो कमियों को बताएंगे, ये कमियों के साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें हमें हैं जिस पे ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। तो देखो उसके आगे इन्होंने क्या लिखा, तो वो एक एक करके मैं आपको बताता चलता हूँ। देखो ये इन्होंने कहा कि जो कमियां होती हैं इनके गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में, वो उसको बताते हैं कि आपकी आपकी पॉलिसीज़ में ये कमियां हैं, ठीक है। और दूसरा ये है कि अपोजिशन अगर नहीं रहेगा तो मोनोपोली बन जाएगी, मतलब आपको कुछ भी लगेगा सही है तो आप क्या करोगे, तुरंत वो बिल पारित कर दोगे। तो अपोजिशन हमें रोकता है मोनोपोली से लाने से। कल को कोई बिल पारित कर दे गवर्नमेंट में कि आज से हमारा झंडा इस कलर का होगा, राइट, तो इसमें तुरंत ऐसा ना हो कि ऐसा ना हो, हो पाए, इसलिए विपक्ष क्या करता है, विरोध करता है कि इसमें क्या दिक्कत है, राइट। तो वो सारी कमियां हमें बताता है और हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, ये सारी चीज़ें हमें अपोजिशन बताता है। तो सबसे पहले जब उत्तर लिखेंगे आप तो देखो इन्होंने उत्तर में क्या लिखा, इन्होंने लिखा कि डेमोक्रेसी में रोल ऑफ अपोजिशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो हमें मोनोपोली से बचाता है, हमें वो ये उनकी कमियां जो गवर्नमेंट पॉलिसीज लाती है उसकी कमियों को क्या करता है, हाईलाइट करता है, हाईलाइट हाईलाइट करता है, ठीक है। और वो दूसरा ये भी कहते हैं कि देखो एक अल्टरनेटिव सोल्यूशन भी देते हैं हमारी जनता को, मतलब एक तरह से कह लो कि ये ये अल्टरनेटिव सोल्यूशन भी देते हैं हमारी जनता को। कैसे, देखो अगर गवर्नमेंट की पॉलिसी ला रही है तो गवर्नमेंट सब कुछ अच्छा अच्छा सोच के लाती है, गवर्नमेंट निगेटिव चीज़ें नहीं सोच पाती है, मैंने जस्ट अभी बताया आपको। प्लस दूसरा ये है कि क्रिटिसिज्म करती है कि देखो ये पॉलिसी से जनता को पता लगेगा कि ये ये इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। हाँ अभी देखो हम पॉजिटिव चीज़ें बात करें, इसके बाद निगेटिव भी आएंगे कि निगेटिव टर्म्स में क्या क्या इस पर फ़र्क पड़ता है। जस्ट हम ये पॉजिटिव टर्म्स देख रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें रिसेंट ईयर्स में बात करें तो देखो कुछ निगेटिव एक्शंस भी इसके आते हैं, कुछ इन्होंने लिखा कि कुछ निगेटिव एक्शंस भी आते हैं। उससे पहले देखो एक चीज़ बता देता हूँ, देखो इन्होंने कितना दूर दूर लिखा है, देख रहे हो। तो इन्होंने स्पेस का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन किया, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मैंने बहुत बार आपको बताया होगा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में कि देखो साइड से ना जितना मैक्सिमम आप जगह छोड़ सको उतना ही आपके लिए बेनिफिशरी है। तो आप देख रहे हो इन्होंने साइड साइड से बहुत ज़्यादा जगह छोड़ा जिससे कि इनका कम जगह में मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ये लिख पाएँ, ठीक है। तो इन्होंने ऐसा किया है कि मतलब ये तो कम जगह लिया है, ठीक है। इससे क्या होगा कि जैसे सपोज करो आपको उत्तर यही खत्म हो रहा था, आपके पास वर्ड्स नहीं थे, तो आप नेक्स्ट तक पहुंच जाओगे, नेक्स्ट पेज तक पहुंच जाओगे, तो जब सामने कॉपी चेक करेगा उसको ये नहीं लगेगा कि यार इसने कुछ छोड़ दिया है, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे।
अब देखो इसके निगेटिव एक्शंस क्या क्या आते हैं। अगर सपोज करो अपोजिशन ढंग से काम ना करे, अगर फंक्शन ना करे, तो उसके फैक्ट्स में या फिर उसके फ़र्क क्या क्या पड़ते हैं वो देख लेते हैं। पार्लियामेंट को पूरा डिस्टर्ब कर सकता है, हमारी संसद को पूरा डिस्टर्ब कर सकता है। और एक तरह से कह लो कि इतने ज़्यादा मतलब कभी कभी क्या होता है, कोई बिल पारित होना हो, तो होता है तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उपद्रव मचाना चालू कर देते हैं, राइट। उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो जाती है हमारे सिस्टम, पार्लियामेंट्री सिस्टम में, ठीक है। और उसके बाद बहुत ज़्यादा अलग अलग एलिगेशंस भी लगा देते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है। तो ये सारे निगेटिव टर्म्स हो जाते हैं। देखो अब क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन एक बार फिर से देखते हैं। पहले क्वेश्चन क्या था कि भारत जैसे लोकतंत्र में विपक्ष की क्या भूमिका है, हमने भूमिका देख ली। अब चर्चा कीजिए। देखो आप ऐसे आंसर ऐसे लिखो, अगर पहले जो पूछा है पहले उसके बारे में लिखिए, फिर सेकंड में जो पूछा है उसके बारे में लिखिए। तो सेकंड क्या पूछा है, हमारा हमारी संसद छाया मंत्रिमंडल शैडो कैबिनेट से लाभान्वित हो सकती है। अब देखो नेक्स्ट पेज में हम ये देखते हैं कि उन्होंने इसमें आगे क्या लिखा। तो सबसे पहले उन्होंने शैडो शैडो कैबिनेट के बारे में बताया कि छाया कैबिनेट होती है वो क्या होती है। तो उन्होंने बताया is a body which mirror of the cabinet of the government. तो देखो ये मिरर ऑफ द कैबिनेट का मतलब ये कि जो अपोजिशन में होते हैं ना, वो लोग अपना मंत्रिमंडल बनाते हैं। मंत्रिमंडल कैसे बनाते हैं, सपोज करो इधर गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के कई मंत्री मंत्रिमंडल है, उसमें हर एक में मंत्री हैं, हर एक पॉलिसी लाते हैं। तो ये लोग भी डिसाइड करते हैं तुम इस इस वाले का विरोध करोगे, तुम इस वाले का विरोध करोगे, तुम इस वाले का विरोध करोगे, और इनकी जो जो कमियां हैं वो लोगों के सामने उजागर करोगे, जो भी बिल आएगा उस कमियों को आप उजागर करोगे। तो इससे क्या होता है कि जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ लाती हैं उसमें जो कमियां होती हैं वो सारी हमें समझने में फ़ायदा हो जाता है, और जो हम उसका जो एक तरह से कह लो रिपरकशन, मतलब उसका जो इफेक्ट पड़ने वाला आगे वो भी हमें क्या करता है, दिख जाता है, ठीक है। तो इन्होंने देखो इसी में ये लिखा, फिर उसके बाद देखो क्या क्या लिखा है, tracking of the government policies, government की जो पॉलिसीज़ है उसकी इफिशियंसी चेक हो जाती है, ठीक है। वो चीज़ें से मतलब एडमिनिस्ट्रेशन कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा टाइमली, वो भी चीज़ें चेक हो जाती हैं। हाईलाइट करता है कि क्या इसके पॉलिसीज़ के आगे चल के क्या क्या फ़ायदे होने वाले, क्या क्या इस पर इफेक्ट बढ़ सकते हैं, वो सारे पॉलिसीज़ ये क्या करते हैं इस शैडो कैबिनेट हमें दिखा देता है, ठीक है। तो उसके आगे इन्होंने लिखा दोस्तों, अब देखो लास्ट में दोस्तों ये कहते हैं कि देखो शैडो कैबिनेट के बारे में हमने बातें, सबसे पहले तो हमने बताया अपोजिशन की क्या भूमिका है, उसके बाद हमने ये बताया कि हमारा शैडो कैबिनेट क्या होता है, ये सारी चीज़ें बता दी हमने। अब उसके बाद लास्ट में आप ये बताओगे कि आपका विचार क्या है शैडो कैबिनेट को लेकर, अपोजिशन को लेकर, जो विपक्ष होता है उसके लेकर आपके आपके क्या क्या विचार हैं। तो देखो आपके जो भी विचार होंगे आप इसमें जनरली लिख सकते हैं, ठीक है। उनके जो विचार थे उन्होंने लिख दिया कि इससे क्या होगा, वॉश मतलब एक तरह से बहुत ही बड़ा एक दायरा ओपन हो जाता है हमें सोचने के लिए। अगर अपोजिशन है हमारे पास तो अपोजिशन हमें क्या करता है, देखो दोनों चीज़ें हैं, अगर अपोजिशन है तो उसके प्रोज भी हैं कॉन्स भी हैं। प्रोज कॉन्स कैसे हैं, अगर सपोज करो वो अच्छा काम कर रहे हैं, मतलब अगर कोई पॉलिसी ला रही गलत है तो उसका अपोजिशन कर रहे हैं, लेकिन कभी कभी क्या होता है गवर्नमेंट की अच्छी पहल भी होती है तो वो लोग उसको भी गलत बताने लगते हैं, तो वो क्या है, वो चीज़ें सही नहीं हो पाती, वहाँ पे दिक्कत ज़्यादा हो जाता है। तो इसके कॉन्स भी हैं, ठीक है। कभी कभी पार्लियामेंट का फंक्शन नहीं चलने देते तो वो उससे क्या है, तो ये प्रोज एंड कॉन्स आपको जस्ट याद, मतलब ये भी लिखना है कि इसके देखो लाभ भी हैं और हानियाँ भी हैं। तो ये हमें बस ध्यान रखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम इसके बेनिफिट ले सके, उस हिसाब से अगर ये काम करता है तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा, हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। तो देखो हम ऐसा नहीं है कि टू पार्टी गवर्नमेंट पे काम करते हैं कि नहीं, जैसे अमेरिका में देखोगे तो अमेरिका में क्या होता है, दो ही पार्टियां होती हैं, जो छोटी छोटी पार्टियां होती है लास्ट में जाके उनको सबमर्ज होना पड़ता है किसी इन दोनों पार्टी में से किसी एक में, राइट। बट इंडिया में ऐसा नहीं है, इंडिया में डेमोक्रेसी है, कोई भी इलेक्शन लड़ सकता है, ठीक है, कोई भी पार्टी बना सकता है, तो सारी फ्रीडम्स हैं। तो बस आपको लास्ट में अपना ओवरव्यू देना है, अपने ओपिनियन देने हैं कि मेरे हिसाब से ये चीज़ें होनी चाहिए। देखो इन्होंने दो पेज में पूरा आंसर लिखा है दोस्तों, ठीक है। अब लिखने का तरीका देखो, इन्होंने मैक्सिमम ना स्पेस छोड़ के लिखा है। अब देखो एक तो सबसे पहले ये चीज़ याद रखिएगा, देखो इन्होंने, मैं शुरू से दिखाता हूँ आपको, आप जब सामने कॉपी चेक करेगा कोई पर्सन, देखो इसको एक तो स्पेस दिखेगा, ठीक ठाक से स्पेस दिया है, प्लस उसको पढ़ने में कठिनाई नहीं होगी। अगर सपोज आप ऐसे ही लिखते जाते हैं, यहाँ से ऐसे लिखते, फिर ऐसे लिखते, फिर ऐसे लिखते, फिर ऐसे लिखते, देखो कितना अब इतना पूरा भरा भरा से लिख जाता हो जाता है ना। तो जो कॉपी चेक करता है उसको एग्जामिनर कॉपी चेक करने में, पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा क्या होती है, परेशानी होती, राइट। बट ऐसे में क्या रहेगा, ऐसे में उसको पढ़ने में आसानी रहेगी। तो आज के टाइम देखो मैंने आपको बहुत बार बताया आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में भी कि जो आंसर कॉपी चेक करता है उसके लिए सबसे डिफिकल्ट होता है कॉपी चेक करना। कॉपी चेक करना सबसे डिफिकल्ट काम होता है और सबसे बोरिंग काम होता है। तो सामने वाला आपकी कॉपी कैसे चेक करे, उसको आप कैसे मजबूर करोगे, तो यही सारे तरीके हैं। आप एक तो स्पेस दे के रखिए, स्पेस के साथ साथ उन बातों का ध्यान रखिए जिससे कि आपको कमियां, मतलब एक तो टू द पॉइंट लिखिए। टू द पॉइंट मतलब इन द सेंस कि जितना वर्ड्स पूछे गए हैं, जितनी चीज़ें पूछी गई हैं वो लिखिए, प्लस सीक्वेंस लिखिए। अगर पहले ये चीज़ पूछी गई है तो पहले वो लिखिए, सेकंड में वो चीज़ पूछी गई तो सेकंड में वो लिखिए, ठीक है। जैसे अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। एक तो विपक्ष की भूमिका क्या है, ठीक है, अपोजिशन का रोल क्या है, दूसरा शैडो कैबिनेट क्या है। तो देखो दो पार्ट्स में इसके आंसर थे। अगर आपने पहले क्वेश्चन पढ़ा हो, आप कभी कभी क्या होता है, देखो हम क्वेश्चन पढ़ते नहीं समझ में आता, तो कोशिश करिए दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार क्वेश्चन पढ़ सकते हैं शुरू में उतनी बार पढ़िए, उसको एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करिए कि ये कहना क्या चाहता है। अगर आप ये नहीं समझ पाएंगे कि आपका क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है तो आप उत्तर लिखेंगे जरूर, अच्छा उत्तर भी लिखेंगे, लेकिन उसका नहीं होगा जिसका आपको लिखना था। मतलब किसी और प्रश्न का उत्तर लिख डालेंगे लेकिन इस प्रश्न का उत्तर नहीं होगा वो। तो इसीलिए मैक्सिमम टाइम आपको क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों हम इनके नए नए आंसर कॉपी चेक करते रहेंगे और देखते रहेंगे, देखो इन्होंने कैसे कैसे आंसर लिखा है। और हम कोशिश करेंगे कि डेली कम से कम या एक दो दिन पे एक एक क्वेश्चन डेली डिस्कस किया करें, नए जितने भी टॉपर्स हैं टॉपर्स के, ठीक है। तभी kanishak kataria का हमने देखा, आगे चल के हम Akshat jain का भी देखेंगे, जितने भी टॉपर्स हैं आगे चल के एक एक कॉपी सबकी देखते चलेंगे, जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि देखो सबने उत्तर कैसे कैसे लिखा है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं दोस्तों। आशा करते हैं वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.